अध्याय दस। पैसे बचाओ। मैं तुम्हें पैसे बचाने के लिए मनाता हूँ। इसमें ज्यादा समय नहीं लगेगा। लेकिन यह एक अजीब काम है, है ना? क्या लोगों को पैसे बचाने के लिए आश्वस्त होने की जरूरत है? मेरा अवलोकन यह है कि हाँ, बहुत से लोग करते हैं। आय के एक निश्चित स्तर के बाद लोग तीन समूहों में गिर जाते हैं। वे जो बचत करते हैं, वे जो नहीं सोचते कि वे बचा सकते हैं, और जो यह नहीं सोचते कि उन्हें बचाने की आवश्यकता है। यह बाद के दो के लिए है। पहला विचार, सरल, लेकिन अनदेखा करना आसान है, यह है कि धन के निर्माण का आपकी आय या निवेश के प्रतिफल से बहुत कम लेना देना है, और बहुत कुछ आपकी बचत दर से संबंधित है। दक्षता की शक्ति के बारे में एक त्वरित कहानी। 1970 के दशक में दुनिया ऐसी दिखती थी जैसे तेल खत्म हो रहा हो। गणना कठिन नहीं थी। वैश्विक अर्थव्यवस्था ने बहुत सारे तेल का इस्तेमाल किया, वैश्विक अर्थव्यवस्था बढ़ रही थी, और हम जितना तेल ड्रिल कर सकते थे, वो नहीं रह सका। हमारे पास तेल खत्म नहीं हुआ, भगवान का शुक्र है। लेकिन यह सिर्फ इसलिए नहीं था क्योंकि हमें अधिक तेल मिला, या इसे जमीन से बाहर निकालने में भी बेहतर हुआ। तेल संकट पर काबू पाने का सबसे बड़ा कारण यह है कि हमने कारों, कारखानों और घरों का निर्माण शुरू किया जो पहले की तुलना में अधिक ऊर्जा कुशल हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका आज सकल घरेलू उत्पाद के प्रति डॉलर में 60% कम ऊर्जा का उपयोग करता है, जैसा उसने 1950.32 में किया था। सड़क पर सभी वाहनों का औसत मील प्रति गैलन दोगुना हो गया है। 1975 से उन्नीस सौ नवासी के फोर्ड टॉरस सेडान का औसत 18.0 एमपीजी है। 2019 चेवी उपनगरीय बेतुका रूप से बड़ी एसयूवी का औसत 18.1 एमपीजी है। दुनिया ने अपनी ऊर्जा संपदा को अपने पास मौजूद ऊर्जा को बढ़ाकर नहीं, बल्कि अपनी जरूरत की ऊर्जा को कम करके बढ़ाया। 1975 के बाद से यूएस तेल और गैस उत्पादन में पैंसठ प्रतिशत की वृद्धि हुई है, जबकि संरक्षण और दक्षता उस ऊर्जा के साथ हम जो कर सकते हैं, उससे दोगुने से अधिक हो गई है। इसलिए यह देखना आसान है कि कौन अधिक मायने रखता है। यहाँ महत्वपूर्ण बात यह है कि अधिक ऊर्जा प्राप्त करना काफी हद तक हमारे नियंत्रण से बाहर है और अनिश्चितता में डूबा हुआ है।
क्योंकि यह सही भूविज्ञान, भूगोल, मौसम और भू राजनीति होने के फिसलन मिश्रण पर निर्भर करता है। लेकिन हमारे द्वारा उपयोग की जाने वाली ऊर्जा के साथ अधिक कुशल बनना काफ़ी हद तक हमारे नियंत्रण में है। हल्की कार खरीदने या बाइक चलाने का निर्णय आप पर निर्भर है और दक्षता में सुधार की 100 प्रतिशत संभावना है। हमारे पैसे के साथ भी ऐसा ही है। निवेश रिटर्न आपको अमीर बना सकता है, लेकिन क्या कोई निवेश रणनीति काम करेगी? और यह कितने समय तक काम करेगी? और क्या बाजार सहयोग करेंगे? यह हमेशा संदेह में रहता है। परिणाम अनिश्चितता में डूबे हुए हैं। व्यक्तिगत बचत और मितव्ययिता, वित्त का संरक्षण और दक्षता, धन समीकरण के भाग हैं जो आपके नियंत्रण में अधिक हैं और भविष्य में उतने ही प्रभावी होने की 100 प्रतिशत संभावना है जितनी आज है। यदि आप धन के निर्माण को ऐसी चीज के रूप में देखते हैं जिसके लिए अधिक धन या बड़े निवेश रिटर्न की आवश्यकता होगी, तो आप उतने ही निराशावादी हो सकते हैं जितने कि 1970 के दशक में ऊर्जा विनाशक थे। आगे का रास्ता कठिन और आपके नियंत्रण से बाहर दिखता है। यदि आप इसे अपने स्वयं के मितव्ययिता और दक्षता द्वारा संचालित के रूप में देखते हैं, तो भाग्य स्पष्ट है। आप जो कुछ भी लेते हैं उसे खर्च करने के बाद धन केवल संचित बचा हुआ है। और चूंकि आप उच्च आय के बिना धन का निर्माण कर सकते हैं, लेकिन उच्च बचत दर के बिना धन बनाने का कोई मौका नहीं है। यह स्पष्ट है कि कौन सा अधिक मायने रखता है। इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि धन का मूल्य आपकी आवश्यकता के सापेक्ष है। कहो कि तुम और मेरे पास एक ही निवल मूल्य है, और कहो कि तुम मुझसे बेहतर निवेशक हो। मैं आठ प्रतिशत वार्षिक रिटर्न कमा सकता हूँ और आप बारह प्रतिशत वार्षिक रिटर्न कमा सकते हैं। लेकिन मैं अपने पैसे से ज़्यादा कुशल हूँ। मान लीजिए कि मुझे खुश रहने के लिए आधे पैसे की ज़रूरत है, जबकि आपकी जीवनशैली आपकी संपत्ति जितनी तेज़ी से बढ़ती है। एक बदतर निवेशक होने के बावजूद मैं आपसे बेहतर हूँ। मुझे कम रिटर्न के बावजूद अपने निवेश से अधिक लाभ मिल रहा है। आय के लिए भी यही सच है। कम पैसे में खुश रहना सीखना आपके पास जो है और जो आप चाहते हैं उसके बीच एक अंतर पैदा करता है, अपनी तनख्वाह बढ़ाने से मिलने वाले अंतर के समान, लेकिन आपके नियंत्रण में आसान और अधिक। एक उच्च बचत दर का मतलब है कि आप जितना खर्च कर सकते हैं उससे कम खर्च करना।
और कम खर्च होने का मतलब है कि अगर आप अधिक खर्च करते हैं तो आपकी बचत कहीं अधिक हो जाती है। इसके बारे में इस संदर्भ में सोचें कि शून्य दशमलव एक प्रतिशत वार्षिक निवेश के बेहतर प्रदर्शन को प्राप्त करने में कितना समय और प्रयास लगता है। लाखों घंटे का शोध, पेशेवरों से दसियों अरबों डॉलर का प्रयास, और यह देखना आसान है कि संभावित रूप से अधिक महत्वपूर्ण क्या है या पीछा करने लायक है। ऐसे पेशेवर निवेशक हैं जो अपने रिटर्न में प्रतिशत अंक का दसवां हिस्सा जोड़ने के लिए सप्ताह में 80 घंटे पीसते हैं। जब उनके वित्त में जीवन शैली के दो या तीन पूर्ण प्रतिशत अंक होते हैं जिनका कम प्रयास से फायदा उठाया जा सकता है। बड़े निवेश रिटर्न और मोटी तनख्वाह अद्भुत होती है जब उन्हें हासिल किया जा सकता है। और कुछ उन्हें हासिल कर सकते हैं। लेकिन तथ्य यह है कि वित्त समीकरण के एक पक्ष में इतना प्रयास किया गया है और दूसरे में इतना कम निवेश किया गया है। यह अधिकांश लोगों के लिए एक अवसर है। आय के एक निश्चित स्तर को पार करते हुए आपको जो चाहिए वो आपके अहंकार के नीचे है। सभी को मूल बातें चाहिए। एक बार जब वे कवर हो जाते हैं तो आरामदायक बुनियादी बातों का एक और स्तर होता है, और अतीत में ऐसी मूल बातें होती हैं जो आरामदायक, मनोरंजक और ज्ञानवर्धक दोनों होती हैं। लेकिन भौतिकवाद के बहुत निम्न स्तर से परे खर्च करना ज्यादातर अहंकार की आय का प्रतिबिंब है। लोगों को यह दिखाने के लिए पैसा खर्च करने का एक तरीका है कि आपके पास, या था, पैसा है। इसे इस तरह से सोचें। और अपनी बचत बढ़ाने के सबसे शक्तिशाली तरीकों में से एक अपनी आय बढ़ाना नहीं है। यह आपकी विनम्रता को बढ़ाने के लिए है। जब आप बचत को अपने अहंकार और अपनी आय के बीच के अंतर के रूप में परिभाषित करते हैं तो आप महसूस करते हैं कि अच्छी आय वाले कई लोग इतनी कम बचत क्यों करते हैं। अपने मोर पंखों को उनकी सबसे बाहरी सीमा तक बढ़ाने और दूसरों के साथ ऐसा ही करते रहने की प्रवृत्ति के खिलाफ यह एक दैनिक संघर्ष है। स्थायी व्यक्तिगत वित्त सफलता वाले लोग, जरूरी नहीं कि उच्च आय वाले लोग, दूसरों के बारे में क्या सोचते हैं, इस पर ध्यान न देने की प्रवृत्ति रखते हैं। इसलिए लोगों की बचत करने की क्षमता उनके विचार से कहीं अधिक उनके नियंत्रण में है। कम खर्च करके बचत की जा सकती है। यदि आप कम चाहते हैं तो आप कम खर्च कर सकते हैं।
और आप कम इच्छा करेंगे यदि आप इस बात की कम परवाह करते हैं कि दूसरे आपके बारे में क्या सोचते हैं। जैसा कि मैं इस पुस्तक में अक्सर तर्क देता हूँ, पैसा वित्त की तुलना में मनोविज्ञान पर अधिक निर्भर करता है और आपको बचाने के लिए किसी विशेष कारण की आवश्यकता नहीं है। कुछ लोग घर या नई कार या सेवानिवृत्ति के लिए डाउन पेमेंट के लिए पैसे बचाते हैं। यह बहुत अच्छा है, बिल्कुल, लेकिन बचत के लिए कुछ खास खरीदने के लक्ष्य की आवश्यकता नहीं होती है। आप सिर्फ बचत के लिए बचत कर सकते हैं और वास्तव में आपको चाहिए, हर किसी को करना चाहिए। एक अनुमानित दुनिया में केवल एक विशिष्ट लक्ष्य के लिए बचत करना समझ में आता है, लेकिन हमारा नहीं है। बचत जीवन की अपरिहार्य क्षमता के खिलाफ एक बचाव है जो आपको सबसे खराब समय में नरक से बाहर निकाल सकता है। बचत का एक अन्य लाभ जो खर्च करने के लक्ष्य से जुड़ा नहीं है, वो है जिसकी हमने अध्याय सात में चर्चा की थी, अपने समय पर नियंत्रण प्राप्त करना। हर कोई जानता है कि मूर्त सामान पैसे से खरीदता है। अमूर्त सामान आपके सिर को चारों ओर लपेटना कठिन होता है, इसलिए यह किसी का ध्यान नहीं जाता है। लेकिन पैसे के अमूर्त लाभ हमारी बचत के स्पष्ट लक्ष्य की तुलना में कहीं अधिक मूल्यवान और आपकी खुशी बढ़ाने में सक्षम हो सकते हैं। खर्च करने के लक्ष्य के बिना बचत आपको विकल्प और लचीलापन, प्रतीक्षा करने की क्षमता और उछाल का अवसर प्रदान करती है। यह आपको सोचने का समय देता है। यह आपको अपनी शर्तों पर पाठ्यक्रम बदलने देता है। बचत का प्रत्येक अंश भविष्य में एक बिंदु लेने जैसा है जो किसी और के स्वामित्व में होता और इसे स्वयं को वापस दे देता। आपके समय पर वो लचीलापन और नियंत्रण धन पर एक अनदेखी वापसी है। बैंक में कैश पर रिटर्न क्या है जो आपको करियर बदलने या जल्दी सेवानिवृत्त होने या चिंता से मुक्ति का विकल्प देता है? मैं कहूँगा कि यह अतुलनीय है। यह दो तरह से अगणनीय है। यह इतना बड़ा और महत्वपूर्ण है कि हम इसकी कीमत नहीं लगा सकते। लेकिन यह शाब्दिक रूप से अगणनीय भी है। हम इसे ऐसे नहीं माप सकते जैसे हम ब्याज दरों को माप सकते हैं, और जिसे हम माप नहीं सकते हैं उसे हम अनदेखा कर देते हैं। जब आपके पास अपने समय पर नियंत्रण नहीं होता है, तो आपको जो भी दुर्भाग्य आपके रास्ते में आता है उसे स्वीकार करने के लिए मजबूर किया जाता है। लेकिन अगर आपके पास लचीलापन है तो आपके पास अपनी गोद में गिरने के बिना दिमाग के अवसरों की प्रतीक्षा करने का समय है। यह आपकी बचत पर छिपा हुआ रिटर्न है। बैंक में बचत जो शून्य प्रतिशत ब्याज अर्जित करती है, वास्तव में एक असाधारण रिटर्न उत्पन्न कर सकती है यदि वे आपको कम वेतन लेकिन अधिक उद्देश्य के साथ नौकरी लेने के लिए लचीलापन देते हैं, या निवेश के अवसरों की प्रतीक्षा करते हैं जो बिना लचीलेपन के हताश हो जाते हैं। और वो छिपी हुई वापसी अधिक महत्वपूर्ण होती जा रही है। दुनिया हाइपर लोकल हुआ करती थी। इतिहासकार रॉबर्ट गॉर्डन के अनुसार, ठीक सौ साल पहले 75 प्रतिशत अमेरिकियों के पास न तो टेलीफोन थे और न ही नियमित मेल सेवा। इसने प्रतियोगिता को अति स्थानीय बना दिया। एक औसत बुद्धि वाला कार्यकर्ता अपने शहर में सबसे अच्छा हो सकता है और उनके साथ सबसे अच्छा व्यवहार किया जाता है क्योंकि उन्हें दूसरे शहर में होशियार कार्यकर्ता के साथ प्रतिस्पर्धा नहीं करनी पड़ती। वो अब बदल गया है। एक हाइपर कनेक्टेड दुनिया का मतलब है कि आप जिस टैलेंट पूल में प्रतिस्पर्धा करते हैं, वो आपके शहर में फैले सैकड़ों या हजारों से लाखों या अरबों तक चला गया है, ग्लोब फैला रहा है। यह उन नौकरियों के लिए विशेष रूप से सच है जो आपके सिर बनाम आपकी मांसपेशियों के साथ काम करने पर निर्भर करती हैं। शिक्षण, विपणन, विश्लेषण, परामर्श, लेखा, प्रोग्रामिंग, पत्रकारिता और यहाँ तक दवा भी वैश्विक प्रतिभा पूल में तेजी से प्रतिस्पर्धा कर रही है। जैसा कि वेंचर कैपिटलिस्ट मार्क एंड्रीसन कहते हैं, अधिक क्षेत्र इस श्रेणी में आएंगे क्योंकि डिजिटलीकरण वैश्विक सीमाओं को मिटा देता है, जैसा कि सॉफ्टवेयर दुनिया को खा जाता है। जैसे ही आपकी प्रतियोगिता का दायरा बढ़ता है, आपको एक प्रश्न पूछना चाहिए, मैं कैसे विशिष्ट हो सकता हूँ? मैं स्मार्ट हूँ, उस प्रश्न का एक बुरा उत्तर है, क्योंकि दुनिया में बहुत सारे स्मार्ट लोग हैं। हर साल लगभग 600 लोग सैट्स में सफल होते हैं। एक और सात हजार मुट्ठी भर अंकों के भीतर आते हैं। एक विजेता सभी और वैश्वीकृत दुनिया में इस प्रकार के लोग तेजी से आपके प्रत्यक्ष प्रतियोगी होते जा रहे हैं। इंटेलिजेंस एक ऐसी दुनिया में विश्वसनीय लाभ नहीं है जो हमारे जैसे कनेक्टेड हो गई है, लेकिन लचीलापन है। ऐसी दुनिया में जहां खुफिया अति प्रतिस्पर्धी है और कई पिछले तकनीकी कौशल स्वचालित हो गए हैं, प्रतिस्पर्धात्मक लाभ सूक्ष्म और नर्म कौशल की ओर झुकते हैं, जैसे संचार, सहानुभूति और, शायद सबसे अधिक।
लचीलापन। यदि आपके पास लचीलापन है तो आप अपने करियर और अपने निवेश दोनों में अच्छे अवसरों की प्रतीक्षा कर सकते हैं। जब आवश्यक हो तो आपके पास एक नया कौशल सीखने में सक्षम होने का एक बेहतर मौका होगा। आप उन प्रतिस्पर्धियों का पीछा करने के लिए कम तात्कालिकता महसूस करेंगे जो उन चीज़ों को कर सकते हैं जो आप नहीं कर सकते हैं। और अपने जुनून और अपनी गति को अपनी गति से खोजने के लिए और अधिक छूट प्राप्त करेंगे। आप एक नई दिनचर्या, धीमी गति और जीवन के बारे में अलग अलग धारणाओं के साथ सोच सकते हैं। उन चीज़ों को करने की क्षमता जब अधिकांश अन्य नहीं कर सकते हैं। उन कुछ चीज़ों में से एक है जो आपको ऐसी दुनिया में अलग कर देगी जहां बुद्धि अब स्थायी लाभ नहीं है। अपने समय और विकल्पों पर अधिक नियंत्रण रखना दुनिया की सबसे मूल्यवान मुद्राओं में से एक बन रहा है। इसलिए अधिक लोग पैसे बचा सकते हैं और अधिक लोगों को पैसा बचाना चाहिए। आप जानते हैं कि उन्हें और क्या करना चाहिए? इतना तर्कसंगत बनने की कोशिश करना बंद करो। मुझे बताने दीजिए कि क्यों।